पत्ता गोभी खाना चाहिए या नहीं? क्या प्रेग्नेंट महिला पत्ता गोभी खा सकती है? इस बारे में लोगों के मन में बहुत भ्रम है। नमस्कार, Smart Tips with Jyoti में आपका स्वागत है। टिप्स जो रखे स्मार्ट। आइए शुरू करते हैं। पत्ता गोभी खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए, यह जानने से पहले हम ये जान लेते हैं कि पत्ता गोभी क्यों खाना चाहिए। पत्ता गोभी खाने से हमें क्या फायदे होते हैं। पत्ता गोभी में beta carotene, brassinin, vitamin C और अन्य विटामिन्स भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। ये एंटीऑक्सीडेंट होने के साथ-साथ इसमें कैलोरी की मात्रा कम होती है, जिसके कारण पत्ता गोभी खाने से हमारे आंखों की रोशनी बढ़ती है, चेहरे पर निखार आकर पिंपल्स दूर होते हैं, इम्यूनिटी बढ़ती है, कब्ज से राहत मिलती है, वजन कम होता है और कैंसर से बचाव होता है। अब सवाल ये है कि यदि पत्ता गोभी में इतने सारे गुण हैं तो ये क्यों नहीं खानी चाहिए? इतनी गुणकारी पत्ता गोभी को लेकर लोगों के मन में जो डर है उसकी वजह वो कीड़ा है जो पत्ता गोभी के सेवन से हमारे शरीर में जा सकता है। इस कीड़े को tapeworm या फीताकृमि कहते हैं, जो सफेद धागे जैसा लंबा होता है। Tapeworm बहुत पतला और सफेद धागे जैसा होने से खुली आंखों से हमें दिखाई नहीं देता। कई बार बहुत अच्छी तरह धोने पर भी यह कटी हुई गोभी पर चिपका रह जाता है। यह जानवरों के मल में पाया जाता है। पत्ता गोभी की गंदी पानी से सिंचाई करने पर उसमें ये थ्रेडवर्म आ जाते हैं। पत्ता गोभी काटते वक्त चाकू से इसके जितने टुकड़े होंगे उतने ही नए कीड़े बनते जाते हैं। एक बार यदि यह कीड़ा शरीर में घुस गया तो यह मरता नहीं है, बल्कि बढ़ता जाता है। एक दिन में एक बड़ा tapeworm एक लाख अंडे तक दे सकता है। इससे आप इस कीड़े की भयानकता का अंदाज लगा सकते हैं। Tapeworm या उसके अंडे शरीर में पहुंचने पर इसके लार्वा बनते हैं। इनमें से कुछ या कोई एक लार्वा आंतों में फंस जाते हैं। यह एक परजीवी कीड़ा होने से हम जो भी खाते हैं उसे खाते खाते यह कीड़ा बड़ा होता जाता है। इसकी लंबाई 50 फीट तक हो सकती है। यदि ये खून में पहुंच जाते हैं तो खून के साथ बहकर लीवर, ब्रेन, स्पाइनल कॉर्ड या आंखों में घुस जाते हैं। ये लार्वा शरीर के जिस अंग में पहुंचते हैं उसी को प्रभावित करते हैं। जैसे यदि आंख में घुस गए तो व्यक्ति अंधा हो जाता है और यदि मस्तिष्क में घुस गए तो व्यक्ति को मिर्गी के झटके आ सकते हैं या व्यक्ति बेहोश हो सकता है या उस व्यक्ति की मृत्यु भी हो सकती है। अब आप कहेंगे कि यदि ये कीड़ा इतना हानिकारक है तो हमें पत्ता गोभी खानी ही नहीं चाहिए। ऐसा नहीं है दोस्तों, हम पत्ता गोभी खा सकते हैं, लेकिन पत्ता गोभी खाने के सही तरीके को अपनाकर।
यदि मरा हुआ कीड़ा पेट में चला भी गया तो किसी तरह का कोई नुकसान नहीं होता। इसलिए नियम बनाएं कि पत्ता गोभी कच्ची नहीं खाएंगे, उबालकर या सब्जी बनाकर खाने में कोई हर्ज नहीं है। पत्ता गोभी को रनिंग वाटर मतलब नल की तेज धार के नीचे धोने से यह कीड़ा हट जाता है। इसलिए पत्ता गोभी यदि कच्ची खानी ही है तो इसे रेस्टोरेंट या शादियों में खाने से बचें, क्योंकि रेस्टोरेंट या शादियों में कई बार ये अच्छे से नहीं धोई जाती। वैसे पत्ता गोभी कच्ची नहीं खाए तो अच्छा है, क्योंकि कभी-कभी बहुत अच्छे से धोने पर भी कीड़ा रह जाता है। रेस्टोरेंट आदि में सैंडविच, बर्गर या पेटीस आदि में पत्ता गोभी न डलवाएं, क्योंकि इनमें पत्ता गोभी कच्ची ही डाली जाती है और ज़्यादा संभावना इसी बात की रहती है कि पत्ता गोभी बराबर धुली हुई न हो। अब जानते हैं कि प्रेग्नेंट महिला पत्ता गोभी खा सकती है या नहीं। पत्ता गोभी के health बेनिफिट्स देखते हुए प्रेग्नेंट महिलाओं को भी पत्ता गोभी का सेवन जरूर करना चाहिए। सिर्फ पत्ता गोभी का सेवन करने से पहले जिन नियमों का पालन सामान्य व्यक्ति को करना चाहिए, उन्हीं नियमों का पालन प्रेग्नेंट महिला को भी करना चाहिए। जैसे पत्ता गोभी कच्ची न खाए, अच्छे से पकाकर ही खाए, क्योंकि यदि यह कीड़ा प्रेग्नेंट महिला के शरीर में चला गया तो मिसकैरेज भी हो सकता है। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए और खुश रहिए।